नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। अदालत ने उमर ख़ालिद को 2020 दिल्ली दंगे के एक मामले में जमानत दी, लेकिन जेल से बाहर नहीं आ पाएंगे खालिद। बंगाल चुनाव, इच्छामती नदी की धार और बीड़ी मजदूरिनों की इच्छा। दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू, बंद रहेंगे मॉल, जिम और स्पा, लेकिन खुले रहेंगे सिनेमा और रेस्तरां। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में रिकॉर्ड 2,17,353 नए मामले, 1,185 मरीजों की मौत। दिल्ली की एक अदालत ने उत्तर पूर्वी दिल्ली में पिछले साल फरवरी में हुई सांप्रदायिक हिंसा के एक मामले में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र उमर ख़ालिद को बृहस्पतिवार को जमानत दे दी। अदालत ने कहा कि घटना के दिन वह वारदात स्थल पर मौजूद नहीं थे। अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश विनोद यादव ने आदेश में कहा, वादी यानी खालिद घटना के दिन वारदात स्थल से संबद्ध किसी सीसीटीवी फुटेज, वायरल वीडियो में नजर नहीं आ रहे। मौके पर मौजूद रहने के तौर पर वादी की शिनाख्त किसी सरकारी गवाह या पुलिस के गवाह के जरिए नहीं हो पाई है। अदालत ने कहा कि यहां तक कि वादी के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल रिकॉर्ड घटना के दिन वारदात स्थल पर नहीं पाई गई। अदालत ने कहा कि वादी को महज उसके खुद के बयान के आधार पर इस विषय में संलिप्त कर लिया गया। अदालत ने अभियोजन की यह दलील भी खारिज कर दी कि खालिद मोबाइल फोन पर सह आरोपी ताहिर हुसैन और खालिद सैफी के निरंतर संपर्क में थे। इस मामले में प्राथमिकी कांस्टेबल संग्राम सिंह के बयान पर दर्ज की गई थी। हालांकि खालिद को इस मामले में जमानत मिल गई है, लेकिन जेएनयू के पूर्व छात्र को अभी भी जेल में ही रहना पड़ेगा। दरअसल खालिद कुछ अन्य मामलों में भी आरोपी हैं, जिनमें एक मामला गैर कानूनी गतिविधि अधिनियम के तहत आपराधिक साजिश का है। पश्चिम बंगाल में बांग्लादेश सीमा से सटे सैकड़ों घरों में औरतें बीड़ी बनाती हैं। वे बीड़ी बनाते बनाते ये इच्छा करती हैं कि किसी तरह से उनकी जिंदगी में तब्दीली आए। चुनावी माहौल में वे चाहती हैं कि राजनीतिक पार्टियां उनकी स्थिति में आमूलचूल परिवर्तन करें। आइए देखते हैं हसनाबाद के हिंगलगंज से वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह की ग्राउंड रिपोर्ट।
आपका नाम क्या है और कितनी बीड़ी बनाती हैं, कहाँ से पत्ता लाती हैं आप?
আমার আমার নাম আঞ্জুরা বিবি। আর আমি এই পাশের থেকে এজেন্টটার থেকে পাতা নিয়ে আসি, নিয়ে এসে এক কেজি পাতা নিয়ে আসলে বাঁধলে আমাদের তেইশশো চব্বিশশো হয়। আমাদের সাতাশশো করে বিড়ি ধরে। এবার পাতা কম পড়লে তার দাম কেটে নেয়। আমাদের এক হাজার বিড়ির পাতা কম পড়লে তিরিশ টাকা পঞ্চাশ টাকা পর্যন্ত টাকা কেটে নেয়। সারাদিন সংসারের কাজ করে জোর চার থেকে পাঁচশো আমাদের বিড়ি হয়, এর উপরে বিড়ি হয় না।
ये कब से कर रही हैं आप?
काम।
আমার জন্ম থেকে এই কাজ।
সারাদিন রান্না করে আবার বিড়ি বাঁধে সংসারের সব কাজ করে সন্ধ্যে পর্যন্ত। রাত্রি আবার বিড়ি বাঁধে।
বাইশ বছরের মতো। শ্বশুরবাড়ি যাওয়ার থেকে বিয়ে বাঁধি। বিয়ে বাঁধতে বাঁধতে দশ নয় বছর সংসার করেছি, করার পরে স্বামী মারা গিয়েছে এগারো বছর। দুটো বাচ্চা আছে। শ্বশুরবাড়ি স্বামী মারা যাওয়ার পরে ওইখানটায় থাকতে দেয়নি শ্বশুররা। অনেক গণ্ডগোল ঝামেলা করে ওখান থেকে বার করে দিয়েছিলো। আমার বাবা নিয়ে এসেছিলো, এসে ঘর বেঁধে দিয়েছে। দুটো বাচ্চা নিয়ে এখন আছে, বিড়ি টিড়ি বেঁধে চলে যায় এক করে। বিয়ে তো সেরকম বাদ পারিনি, নিজে খুব নিজের দুটো তিনটে অপারেশন করা। একটা মেয়ে আছে, মেয়েটার হার্ট অপারেশন করা।
ধরো ওই পাঁচ বছর ধরে চলতেছে, বানতেছি। হ্যাঁ, বিয়ের পরের থেকে।
जन्म से यही काम कर रही हैं, कोई और काम नहीं सोचा कभी करने को?
না, এখানে তো কোনো কাজ নেই। আর গরিব মানুষ তো অনেকের হয়তো চাষ আছে, সবজি চাষ মানে ধান চাষ, আমাদের তো জমি নেই, তা আমরা কোথা থেকে চাষ করব।
आपका क्या नाम है और घर में कौन कौन है?
জরিনা বিবি, স্বামী আছে, দুটো বাচ্চা আছে, আমরা চারজনা ঘরে। স্বামী চুল কাটে, আর আমরা এই বিড়ে বাঁধি, শ্বশুর বাড়ি এসে বিড়ি বাঁধা, বাপের বাড়ি কে কাজ ছিল না।
ছটা ছেলেপিলে তিনে মাইফে বিড়ি বেঁধি এই যা আয় রোজগার হয় এর থেকে আমাদের খাওয়া দাওয়া চলে।
ও আমরা দশ বছরের তো বিড়ি বাঁধি। বাপ মা গরিব ছিল বলি বিড়ি বাঁধতাম। আবার শ্বশুর বাড়িও এসে বিড়ি বাঁধি, স্বামী একটু মানে কোল হামলা মতন আছে।
क्या काम करते थे हस्बैंड?
হাজব্যান্ড রাজমিস্ত্রি কাজে গিয়ে আর ফিরে আসেনি, বসিরহাট স্টেশনে মারা গিয়েছিল, স্ট্রোক হইল।
यहाँ पर किसको वोट ज्यादा जाता है? अभी जो लड़ाई है उसमें किसको जाता है?
এখন বেশি ভোট পাবে মানে তৃণমূল পার্টি, টিএমসিরা পাবে এখন।
टीएमसी।
হ্যাঁ, দিদি যেটুকু সাহায্য করেছে আমাদের এই অনাটন অভাবের মধ্যে, দিদি যেভাবে আমাদের সাহায্য করেছে এই লকডাউনে, ধরো আমাদের তো এক হিসেবে খাওয়াই হতো না, দিদি যা চাল দিয়েছে, বাচ্চাদের স্কুলের থেকে যেগুলো সুযোগ সুবিধা দিয়েছে, তাতে আমরা বহু উপকার পেয়েছি। তা দিদিকেই তো ভোট দেওয়া, মানে বেশি ভোট পাবে দিদি, এরকমই তো মনে হয়।
यहाँ से लाल झंडे की भी पार्टी है,
আছে, এখানে অল্প আছে।
वो उनको वोट नहीं देते लोग?
সিপিএমে মানে কিছু হয়তো অল্প ভোট পেতে পারে, মানে সামান্যতম।
और टीएमसी की लड़ाई किससे है?
বিজেপির সঙ্গে। বিজেপির সঙ্গে তো ঝগড়া হচ্ছে টিএমসির। তো এখানে বিএ বিজেপি তেমন ভোট পাবে বলে আশা করা যায় না।
क्या आप लोग वोट डालती हैं?
হ্যাঁ, ভোট দেই।
হ্যাঁ, ভোট দেয়।
হ্যাঁ।
वोट देती हैं?
হ্যাঁ, ভোট দেই।
তৃণমূলী।
সব আমরা তৃণমূলই ভোট।
तृणमूल मतलब?
টিএমসি।
टीएमसी को वोट देते हैं।
टीएमसी को क्यों वोट देते हैं?
তো ওই
ওই মমতা সরকার আমাদের যা একটা ঘর দিয়েছে, একটা ঘর দিয়েছে আমাদের। এই যে আমফানে বুড়ে গিয়েছিলাম, লোকের বাড়ি ছিলাম, তার থেকে ঘর দিয়েছে বা তারা খাতি দিল। তো সেগুলো তোই তো বলা বলতেছি তো যে সরকারের চাল ডাল দিচ্ছে, মমতা সরকার চাল দিচ্ছে, আটা দিচ্ছে, কি তার থেকেও আমাদের পনেরো দিনই সাহায্য মিটে যাচ্ছে। হ্যাঁ, মেয়েদের টাকা দিচ্ছে, মেয়ে বড় মেয়ের রূপশ্রী কন্যাশ্রী পেয়েছি, সাইকেল পেয়েছি, মেজি মেয়ের সাইকেল পেয়েছি, বড় মেয়ের সাইকেল পেয়েছি, বড় মেয়ের রূপ কন্যাশ্রী পেয়েছি।
তা আমার কোথাও নামও নেই, খাদ্য সুরক্ষার কার্ডেও আমার নাম নেই যে আমরা ঘর পাবো। তো এই পেপারের চালতলায় থাকি। তা দিদি আমাদের আম্ফান ঝড়ের যে টাকা পাঁচ হাজার করে টাকা পেয়েছি। আমি হয়তো বেশি পাইনি, আমার আশপাশে অনেকেই কেউ পাঁচ হাজার পেয়েছে, কেউ কুড়ি হাজার পেয়েছে, যে যেরকম যোগ্য আমার দিদি সেরকমভাবে সবারই দিয়েছে। তা দিদিকে আমি আশা করি সবাই মনে হয় ভোটটা দিলে ভালো হতো। এনআরসি হচ্ছে, আর আমাদের মুসলিমের উপরে অনেক অত্যাচার করছে। তারপরে আমাদের আমাদের শুনেছি যে মায়ানমারি, তারপর নন্দীগ্রামে অনেকভাবে অত্যাচার হচ্ছে নারীদের উপরে। সেইগুলো তো আমাদের সরকার তো আমাদের দিকে লক্ষ্য করে না। যদি আমাদের বিজেপি সরকার আমাদের দিকে সেইভাবে লক্ষ্য করতো, তাহলে আমরা বিজেপি সরকারকেই তো ভোট দিতাম। তা বিজেপি সরকার তো আমাদের দিকেই লক্ষ্য করে না, আর আমাদের তো সবসময়ই মারার চেষ্টা করছে।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने राजधानी में कोरोना वायरस संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए सप्ताहांत में कर्फ्यू लगाने समेत कई पाबंदियों की बृहस्पतिवार को घोषणा की। इस दौरान मॉल, जिम, स्पा और सभागार बंद रहेंगे। आपको बता दें कि देश की राजधानी दिल्ली अब सबसे ज्यादा कोरोना से प्रभावित शहर बन गया है। दिल्ली में एक ही दिन में मुंबई की तुलना में सबसे ज्यादा कोरोना मामले दर्ज किए गए। शहर में बुधवार को एक दिन में सर्वाधिक सत्रह हजार दो सौ बयासी नए मामले सामने आने के एक दिन बाद मुख्यमंत्री ने ऑनलाइन संवाददाता सम्मेलन में कहा कि रेस्तराओं के भीतर बैठकर खाना खाने की अनुमति नहीं होगी और सिनेमाघर में भी केवल तीस प्रतिशत दर्शक ही जा सकेंगे। केजरीवाल ने कहा कि सप्ताहांत के कर्फ्यू के दौरान आवश्यक सेवाएं और विवाह समारोह प्रभावित नहीं होंगे और विवाह कार्यक्रमों में शामिल होने वालों को पास जारी किए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि अस्पतालों में बिस्तरों की कमी नहीं है और कोविड मरीजों के लिए अब भी पाँच हजार बेड उपलब्ध हैं। उन्होंने आश्वासन दिया कि बड़े पैमाने पर बेड उपलब्ध कराने के लिए प्रयास जारी है। केजरीवाल ने घोषणा की कि राष्ट्रीय राजधानी में रेस्तराओं को खाना घर पहुंचाने की अनुमति नहीं होगी। साथ ही कहा कि एक क्षेत्र में प्रतिदिन केवल एक ही साप्ताहिक बाजार लगाने की अनुमति होगी तथा कार्यक्रम में शामिल होने की इजाज़त पाने वालों की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए कदम भी उठाए जाएंगे।
उन्होंने कहा कि दिल्ली में कोविड 19 के मामले रोज बढ़ रहे हैं और वायरस के प्रसार को रोकने के लिए पाबंदियां लगानी जरूरी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 16 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के फिर से रिकॉर्ड दो लाख सत्रह हजार तीन सौ तिरपन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज एक हजार एक सौ पचासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित एक लाख अठारह हजार तीन सौ दो मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में संतानवे हजार आठ सौ छाछठ मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना से महाराष्ट्र की हालत चिंताजनक होती जा रही है। महाराष्ट्र में आज फिर से 24 घंटों में इकसठ हजार छह सौ पंचानवे नए मामले सामने आए हैं और तीन सौ उनचास मरीजों की मौत हुई है। महाराष्ट्र में कुल मामलों की संख्या छत्तीस लाख उनतालीस हजार आठ सौ पचपन हो गई है, जिनमें से उनसठ हजार एक सौ तिरपन लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और छह लाख इक्कीस हजार छह सौ छियालीस लोग ऐसे भी हैं जो अभी भी कोरोना से जूझ रहे हैं। महाराष्ट्र के साथ साथ अन्य राज्यों की हालत भी लगातार बिगड़ती जा रही है। उत्तर प्रदेश में 24 घंटों में बाईस हजार तीन सौ उनतालीस नए मामले सामने आए हैं और एक सौ चार मरीजों की मौत हुई है। साथ ही साथ दिल्ली में सोलह हजार छह सौ निन्यानवे नए मामले सामने आए हैं और 112 मरीजों की मौत हुई और छत्तीसगढ़ में पंद्रह हजार दो सौ छप्पन नए मामले आए और 135 मरीजों की मौत हुई। देश में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर एक करोड़ बयालीस लाख इक्यानवे हजार नौ सौ सत्रह हो गई है, जिनमें से एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ आठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में रिकवरी रेट घटकर सतासी दशमलव सात नौ फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से एक करोड़ पच्चीस लाख सैंतालीस हजार आठ सौ छाछठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामले बढ़कर दस दशमलव नौ आठ फीसदी यानी पंद्रह लाख उनहत्तर हजार सात सौ तिरालीस हो गए हैं। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।